बॉलिवर एक्ट्रस मॉनी रॉई ने हाल ही में इंस्टेग्राम पर अपनी कुछ तस्वीड़े शेयर की हैं जिसमें वे असल से भी जादा खुबसूरत दिख रही हैं इन फोटोज में मॉनी का एक अलग ही अंदास देखने को मिल रहा है अपने फैंस इन फोटोज पर उन्हें भर भर के तारीफे मिल रही है दरसल मॉनी इन फोटोज में नीली साड़ी पहने, बालों में गजरा लगाए, कानों में जुमके, गले में हार और पैरों में घुगरू पहने नजर आ रही है मॉनी रॉइ कितनी स्टाइलिश हैं वो तो आग सभी जानते हैं, लेकिन जितनी वो स्टाइलिश और ग्लैमरेस हैं, उतनी ही अध्यात्मिक भी है वहीं मौनी रॉल का क्लासिकल संगीत से भी खासा लगाव है शायद यही वज़ा है कि अब मौनी समंदर किनारे कराकटम करती नजर आई है जी हाँ ये फोटोज एक बीच पर कराकटम करते वक्त की हैं जिसमें मौनी बेहर खुबसूरत लग रही है मौनी ने अपने इंस्टेग्राम पर कुछ वीडियो और तस्वीर शेयर करते हुए लिखा है मेरे घुंगरू, सुर्यास और कराकटम आपको बता दे कि कराकटम एक तमिलनाडू का एक लोक मृत्त है कहा जाता है कि नदीद देवी और वर्षा देवी की महिमा का बखान करने वाला यह नित्य मौनी करती नजर आई है 27 जुलवरी को मौनी रॉय सूरज नाम्यार संग शादी के बंदह में बन चुकी है सूरज उनके बच्पन के दोस्त हैं जो दुबई के बिजनिसमेन है वहीं शादी के बाद भी मौनी ग्लेमरस इंडस्ट्री का हिस्सा है और वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है मौनी ने हाल ही में अपनी ग्लैमरस फोटो से सोशल मीडिया पर काफी सुर्ख्या बटोरी थी बात करें उनके वर्प्रंट की तो मौनी रोय एक बिग बज़ेट मुवी भंमास्र का हिस्सा है जिसमें रनबीर कपूर, आलिय भट और अमितार बच्चन जैसे दिगद सितारे हैं फिल्म पार्ट 3 में रिलीज होगी जिसका पहला पार्ट इसी साल रिलीज हो सकता है मौनी रोय ने अपने करियर के शुरुआ टीवी से की थी जो सबसे पहले क्योंकि साथ भी कभी बहुती में नजर आई थी लेकिन उन्हें सबसे जादा पहचान देवो के देव महादेव और नागिन जैसे नाटक से मिली लेकिन जल्द ही उन्हें फिल्मों के तरफ अपना रुख कर लिया उसके बाद तुम्बिन्टू, गोल्ड, रोमियो अकबर वॉल्टर, मेड इन चायना, लंडन कॉन्फिदेंशल, वेले जैसी फिल्मों में वो नजर आई थी जिसके बाद वेले तुम्बिन्टू, गोल्ड, रोमियो अकबर वॉल्टर, मेड इन चायना, लंडन कॉन्फिदेंशल और वेले जैसी मूवीज में नजर आई थी